हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका sarika की पाकशाला में। आज की रेसिपी जो है वो बहुत इंटरेस्टिंग है और एकदम होम स्टाइल जैसा मैं अपने घर पे पकाती हूँ सर्दियों में, उस तरह से मैं आज आप लोगों को बनाना बताऊंगी arhar ki daal fry. तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनती है सर्दियों वाली arhar ki daal fry. सर्दियों वाली मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि इसमें काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें मैं डालने वाली हूँ जो विंटर्स में ही अवेलेबल होती हैं, जैसे कि डिल लीव्स जो हमारी सोआ की पत्तियाँ होती है सर्दियों में मिलती है और बहुत ही अच्छा फ्लेवर होता है। और काफ़ी सारी चीज़ों को डाल के ये दाल को हम लोग फ्राई करेंगे। और ये जो दाल है ये एक बार आप बना लेंगे ना तो इसके संग ना आपको कोई भाजी चाहिए, ना ही आपको चाहिए होगी कोई सब्जी। आप सिर्फ दाल चावल भी बड़े मज़े से उंगलियां चाट चाट के खा लेंगे और बच्चे बड़े सभी को ये बहुत पसंद आएगी। तो देर किस बात की, चलिए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कैसे बनेगी हमारी ये झटपट रेसिपी arhar dal fry की।
सबसे पहले यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कटोरी arhar ki daal. इसको अच्छी तरह चुन के साफ़ कर लीजिए और दो से तीन बार आप पानी से अच्छी तरह धो के इसे पंद्रह मिनट के लिए भिगो के छोड़ दीजिए। अगर इसे हम भिगा देंगे तो कुकर में ये जल्दी पक जाता है, इससे आपकी गैस की बचत भी होती है। तो इसीलिए ज़रूर भिगा लिया कीजिए दाल कभी भी पकाने से पहले। तो ये देखिए दाल हमने भिगा दिया है, पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब एक प्रेशर कुकर ले लेंगे, उसमें पानी ले लेंगे साथ में। ये हमारी जो arhar ki daal या फिर इसे तुअर की दाल भी कहते हैं, इसको ले लेंगे। और इसमें एक के बाद एक सबसे पहले मैंने नमक डाल दिया है, इसके बाद हल्दी पाउडर, साथ में थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर, कम या ज़्यादा आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं जितना तीखा चाहिए। साथ ही मैंने यहाँ पे चार लहसुन की कलियाँ ले ली है, उसे काटने की ज़रूरत नहीं है, यूं ही डाल दीजिए क्योंकि बॉयल होने के बाद वो खुद ही मेल्ट हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे डाल दीजिए थोड़ा सा हींग और आखिर में डाल दीजिए सरसों का तेल। इसके बाद इसे ढक्कन लगा के सीटी लगा लेना है हमें, तीन से चार सीटी तक हम दाल को पका लेंगे। आइए अब देख लेते हैं तड़का के लिए हमने क्या कुछ लिया हुआ है आज। हमारी विंटर स्पेशल arhar ki daal fry बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ मैंने दो छोटे साइज़ का प्याज बारीक काट के रख लिया है। इसके अलावा सर्दियों में ख़ास मिलने वाली ताज़ी ताज़ी हरी मटर मैंने ले लिया है। कम या ज़्यादा आप थोड़ा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। हरी मटर बहुत अच्छी लगती है सर्दियों में। साथ में ये देखिए लहसुन को हमने बारीक काट के रख लिया है, अदरक को थोड़ा सा लेके बारीक काट के रख लिया है, साथ में एक टमाटर को भी चॉप करके रख लिया है। और तड़के के लिए एक सूखी मिर्च, जीरा, कुछ हरी मिर्च मैंने ली है, साथ में हरी और लाल दोनों मिर्च है।
और यहाँ है धनिया की पत्तियाँ, साथ में सोआ की पत्तियाँ, यानी कि जो डिल लीव्स मैंने बताया ना सर्दियों में मिलती हैं और इसका बहुत अच्छा फ्लेवर होता है, इसके वजह से दाल का स्वाद बहुत अच्छा हो जाता है। तो एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिए। और इसके साथ आखिर में हमें तड़के में भी चाहिए होगा थोड़ा सा हींग। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। दाल भी हमारी ऑलमोस्ट पक गई है, सीटी लग गई है। अब कर लेते हैं फ्राई करने की तैयारी। फ्रेंड्स, इस दाल को पकाते वक्त ध्यान रखें कि ये ओवर कुक नहीं होना चाहिए। थोड़े थोड़े अरहर दाल के दाने दिखने चाहिए और ना ही ये एकदम से पतली होनी चाहिए पानी जैसे। ये देखिए इस तरह से दाने जो है दिखाई दे रहे हैं ना, बस इस तरह से ही आपको पकाना है। तो बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा सीटी आप मत लगाइएगा कुकर में और ना ही इसको मथनी से मथने की ज़रूरत है। तो चलिए इसे एक तरफ रख लेते हैं और अब एक फ्राइंग पैन रख लिया है मैंने और कर लेते हैं तड़के की तैयारी। तो तड़का जो है वो मैं देसी घी में लगाऊंगी, आप चाहें तो घी और रिफाइंड ऑयल दोनों मिक्स करके भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक सूखी मिर्च को तोड़ के डाल दिया है, साथ में हींग, इसके अलावा जो बारीक लहसुन हमने काट के रखा था और अदरक जो बारीक काट के रखा था वो भी डाल लेंगे, साथ में जीरा डाल लेंगे और हमारी ये जो हरी मटर है वो भी डाल लेंगे और इसके अलावा प्याज भी डाल लेंगे और डाल के इन सारी चीज़ों को कुछ देर के लिए अच्छी तरह से फ्राई करेंगे तेज़ आंच पे। इन सब्जियों को फ्राई करते वक्त ही थोड़ा चीनी डाल लेंगे। चीनी की वजह से बहुत अच्छी तरह से प्याज जो है कैरामलाइज होके अच्छी तरह फ्राई होगा, बहुत अच्छा कलर आएगा। साथ ही साथ थोड़ा नमक डाल लिया है मैंने। नमक वैसे दाल पे हमने डाल लिया था ऑलरेडी, तो अभी फ़िलहाल थोड़ा नमक डाली हूँ, बस सब्जियों में जितना चाहिए उतना। साथ ही साथ टमाटर भी डाल लेंगे और ये जो हरी और लाल मिर्च मैंने चॉप करके रखी थी वो भी डाल लिया है और सब कुछ एक साथ अच्छी तरह से कुछ देर फ्राई कर लेंगे जब तक कि टमाटर और प्याज हमारी जो है वो सॉफ्ट ना हो जाए। थोड़ी देर पका लेने के बाद इसमें डाल देंगे चुटकी भर भुना मसाला। भुना मसाला की रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक इसका दे दूंगी। अगर भुना भुना मसाला अवेलेबल ना हो तो आप थोड़ा सा भुना जीरा भी इसमें डाल सकते हैं। बस सब्जियां हमारी पक गई हैं, अब धनिया और सोआ डाल लेते हैं और इसके बाद डाल लेंगे हमारी जो उबली हुई दाल है वो पूरा इसमें डाल लेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेते ही हमारी दाल जो है पक के तैयार हो जाएगी। ऑलरेडी बहुत अच्छी खुशबू आ रही है देसी घी की, हींग की, साथ में ये जो सोआ और धनिया डाला है हमने, सोआ पत्ते की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और इतना कलरफुल है कि देखते ही मुंह में पानी आ जाए। तो देखिए इस तरह से ही गाढ़ी गाढ़ी दाल आप बनाइएगा, बहुत ज़्यादा पतली दाल ये वाली बनाएंगे तो अच्छी नहीं लगती है। और हरी मटर भी क्योंकि हमने ताज़ा लिया था तो इसको भी पकने में बिल्कुल समय नहीं लगता है, बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाती है। तो लीजिए दाल हमारी बन के तैयार है, आइए इसे सर्व कर लेते हैं। और इसे आप गर्मा गर्म चावल के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी।
और साथ ही साथ आप थोड़ा सा अचार ले लीजिए तो इसका मज़ा दुगना हो जाएगा। और साथ में देखिए मैं यहाँ कोई सब्जी या कोई भाजी नहीं सर्व कर रही हूँ, बस दाल चावल और अचार पेट भर के खा लेंगे, चाहे बच्चे हो या बड़े हो। आपको देख के ही समझ में आ रहा होगा कितनी जायकेदार ये दाल बनती है। तो देर किस बात की, आप भी झटपट से अपने घर पे बना लीजिए ये arhar dal fry.
फ्रेंड्स, उम्मीद है आप लोगों को मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। कैसी लगी है ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। कमेंट आप लोग बिल्कुल नहीं करते हैं तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी है आप लोगों को ये रेसिपी। अच्छी लगी है तो ज़रूर एक लाइक करते जाइएगा। न्यू व्यूअर्स जो आज पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लग रही हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलूंगी आप लोगों से बहुत जल्द एक नई रेसिपी लेके। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.